Neemuch लिए चलते हैं। यहाँ पर कार चालक ने जमकर उत्पात मचाया है। दर्जन भर टू व्हीलर को इसने टक्कर मारी। हादसे में कई लोग घायल हुए हैं। एक व्यक्ति की हालत गंभीर बताई जा रही है। पुलिस ने कार चालक को हिरासत में ले लिया है। तो तस्वीर आप देखिए किस तरह से ये कार चालक हंगामा बरपाते हुए सड़क पर तेज रफ्तार अपनी कार दौड़ा रहा है। हादसे में कई लोग घायल हुए हैं। एक्सक्लूसिव तस्वीरें आप IBC24 पर देख रहे हैं। एक या दो नहीं, करीब दर्जन भर गाड़ियों को इस कार चालक ने अपना निशाना बनाया। आप देख सकते हैं कितनी तंग ये गली है और कितने हाल यहाँ पर खराब हुए हैं। वो तो गनीमत रही कि कोई राहगीर इस कार की चपेट में नहीं आया। विजित राव जुड़ चुके हैं हमारे साथ। विजित, क्या अपडेट? आखिर कार चालक इस तरह से क्यों हंगामा बरपा रहा था? क्या नशे में था? पुलिस जांच में क्या कुछ खुलासा हुआ है विदित?
हाँ, प्रारंभिक तौर से यह सामने आया है कि जो कार चालक था वो पहले नई नई गाड़ी खरीदी उसने और जब वो पहली बार किसी गाड़ी को टकराया तो उसके बाद वो घबरा गया और भागने के चक्कर में इन तमाम गाड़ियों को जो कि उस गली में और इस रास्ते में पड़ी उनको टक्कर मारते हुए निकला। इसमें 3-4 लोगों को चोट आई, हालांकि एक ने ही शिकायत की और ऐसे ही जो बाइक चालक है, सॉरी जो गाड़ियां खड़ी थी उनके जो मालिक थे तो उनमें से सिर्फ 4 लोगों ने ही शिकायत करी। हालांकि काफी गाड़ियों को नुकसान पहुंचा है। खास बात यह कि इसमें किसी को गंभीर चोट नहीं आई है और आरोपी को हिरासत में ले लिया है और कार को भी जब्त किया है। आप पुलिस पूछताछ कर रही कि किस तरह से क्या घटनाक्रम रहा। जी
ठीक है, और जिनकी गाड़ियों को नुकसान पहुंचा हुआ है विदित, तो उसकी भरपाई क्या कार चालक से ही करवाई जाएगी?
अभी ये कुछ पता नहीं चला क्योंकि पुलिस पूछताछ कर रही है। अब इंश्योरेंस वगैरह बाकी सब चीजें हैं, तमाम चीजें देखनी पड़ेगी तब जाके पता चलेगा। कुछ गाड़ियों के इंश्योरेंस भी नहीं होते तो ऐसी स्थिति बनती है कि उनको क्लेम नहीं मिल पाता है। जी।
ठीक है, शुक्रिया पूरी जानकारी के लिए। हादसे में कई लोग घायल हुए हैं। पुलिस ने कार चालक को हिरासत में ले लिया और हमारे सहयोगी विदित जानकारी दे रहे थे कि ये न्यू कार थी और जब इसने पहली बार किसी गाड़ी को टक्कर मारी उसके बाद ये इतना घबरा गया कि एक के बाद एक करीब दर्जन भर गाड़ियों को ठोकर मारता हुआ, कुचलता हुआ आगे बढ़ गया। एक व्यक्ति की हालत गंभीर है। तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर। गनीमत ये रही कि कोई जनहानि नहीं हुई है, लेकिन इस हादसे का सीसीटीवी फुटेज सामने आया है। आप देख सकते हैं किस तरह से दर्जन भर करीब गाड़ियों को रौंदते हुए ये कार आगे चली गई।